आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम खबरें। भारी बारिश के बीच मुंबई-पुणे में येलो अलर्ट, 29-30 जून को झमाझम बरसात। जी हाँ, जहां एक तरफ देश की राजधानी दिल्ली समेत अब अधिकांश राज्यों में मानसून अपनी दस्तक दे दी है, वहीं महाराष्ट्र सहित उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश की चेतावनी मौसम विभाग ने जारी की है। जी हाँ, 29 से 30 जून को भारी बारिश की संभावना। मानसून अब मानसून महाराष्ट्र में अब हर जगह प्रवेश कर चुका है। इसके साथ ही बीते 48 घंटों में मानसून में बारिश उपस्थिति दर्ज कराई गई है और कई जिलों में भारी बारिश हुई है। वहीं मौसम विभाग ने महाराष्ट्र के कड़े राज्य जैसे मुंबई, पुणे में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। आगामी 29 और 30 जून को महाराष्ट्र के कई जिलों में भारी बारिश होने की संभावना है। आईएमडी की माने तो अकेले मुंबई शहर में बीते मंगलवार तक 104 डिग्री बारिश हुई और पूर्वी उपनगरों और पश्चिम उपनगरों में 123 मिलीमीटर और एक मिलीमीटर बारिश दर्ज हुई है। जी हाँ, वहीं इससे पहले भी इससे पहले मुंबई में हुई भारी बारिश के कारण कई इलाकों में जलभराव हुआ था, जिसके बाद मुंबई में अंधेरी सबवे को ट्रैफिक के चलते बंद कर दिया था। इसके पहले आईएमडी ने मुंबई के लिए येलो अलर्ट जारी किया था और भारी बारिश की भविष्यवाणी की थी। दिल्ली में हल्की बारिश होने की संभावना, गोवा और हिमाचल में भी अलर्ट। जी हाँ, राष्ट्रीय राजधानी में बुधवार को आसमान से बादल छाए रह सकते हैं और हल्की बारिश होने की संभावना है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने ये जानकारी दी है। आईएमडी ने बताया कि न्यूनतम तापमान 27.1 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है, जबकि अधिकतम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस के करीब रह सकता है। जी हाँ, दिल्ली में सुबह साढ़े आठ बजे सापेक्ष आर्द्र इक्यासी प्रतिशत दर्ज की गई है। वायु गुणवत्ता और मौसम पूर्वानुमान अनुसंधान प्रणाली यानी सफर के आंकड़े के मुताबिक वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी एक्यूआई सुबह आठ बजकर चालीस मिनट पर तिरासी दर्ज किया गया, जो संतोषजनक श्रेणी में आता है। गौरतलब है कि शून्य से पचास के बीच एक्यूआई अच्छा, इक्यावन से सौ के बीच संतोषजनक, एक सौ एक से दो सौ के बीच मध्यम, दो सौ एक से तीन सौ के बीच खराब। जी हाँ, तीन सौ एक से चार सौ के बीच बहुत खराब और चार सौ एक से पाँच सौ के बीच गंभीर माना जाता है। गोवा में भारी बारिश। वही भारत मौसम विभाग यानी आईएमडी ने बताया कि गोवा में बुधवार को मध्यम से बारिश होने की संभावना है। इसके आगे कहा गया है कि उत्तर गोवा और दक्षिण गोवा जिलों के तालुकाओं में बादल मौजूद है और वह पूर्व के ओर बढ़ रहा है। आईएमडी गोवा ने देर रात साढ़े एक बजे रात्रि बुलेटिन में कहा, अगले तीन से चार घंटे के दौरान उत्तरी गोवा में दक्षिण गोवा जिलों के अधिकांश स्थानों पर माध्यम से भारी बारिश और लगभग 40 से 50 डिग्री प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने की संभावना है। बुलेटिन में कहा गया है कि एक डेढ़ बजे राज्य के उत्तरी गोवा और दक्षिण गोवा जिलों के तालुकाओं पर बादल छाए हुए हैं। बादल आमतौर पर पूर्व की ओर बढ़ रहे हैं। इस बीच हिमाचल प्रदेश के शिमला जिले में मंगलवार को लगातार भारी बारिश के कारण बाढ़ जैसी जैसी पैदा हो गई है। भारी बारिश से लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। हिमाचल प्रदेश में अगले पाँच दिनों तक भारी बारिश की संभावना। आईएमडी ने मंगलवार को कहा कि हिमाचल प्रदेश में अगले पाँच दिनों तक भारी बारिश की संभावना है। जी हाँ, और कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। ओंकार चंद ने कहा, मानसून ने 24 जून को हिमाचल प्रदेश में दस्तक दी थी। अब तक 9 लोगों की जान चली गई है, 14 घायल हुए हैं, 4 घर पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गए, जबकि 28 घर आंशिक रूप से भारी बारिश के कारण क्षतिग्रस्त हुए। अनुमति नुकसान लगभग 104 करोड़ रुपए का है। 24 राज्यों में आज भारी बारिश का अनुमान। दिल्ली यूपी में भी खूब बरसेंगे बादल। जी हाँ, भारतीय मौसम विभाग यानी आईएमडी विभाग के अनुसार मानसून पंजाब और गुजरात में और आगे की ओर बढ़ गया है। देश के पूर्वी, मध्य, उत्तर पश्चिम और पश्चिमी राज्यों में 5 दिन मानसून सक्रिय रहेगा। इस दौरान 24 राज्यों में भारी बारिश का अनुमान है। जिस राज्यों में भारी बारिश होने का अनुमान है उनमें उत्तर प्रदेश के राज्य उत्तर पश्चिम, राजस्थान, दिल्ली, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश, पंजाब और हरियाणा शामिल है। उत्तर मध्य भारत के मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के अलावा पश्चिम भारत के गोवा, गुजरात और महाराष्ट्र में भी भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। इसी के साथ दक्षिण भारत के कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और उत्तर पूर्वी भारत के पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, त्रिपुरा, मणिपुर और मिजोरम में भारी बारिश होने का अनुमान है। जी हाँ, यूपी में आज से झमाझम बारिश के आसार। उत्तर प्रदेश का मौसम गुरुवार 19 जून को फिर से बदलेगा। 1 जुलाई तक पूरे प्रदेश में भारी बारिश होने की आसार है। जी हाँ, 2 और 3 जुलाई को भी प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की से सामान्य बारिश का अनुमान है। बुधवार 28 जून को पश्चिमी यूपी में हल्की हल्की तो कहीं सामान्य बारिश होने की उम्मीद जताई गई है। बीते 24 घंटों के दौरान पश्चिमी यूपी के कुछ हिस्सों में गरज चमक के साथ हल्की से तापमान बारिश हुई है। एक दो स्थानों पर भारी बारिश भी दर्ज की गई है। इस दरमियान ललितपुर में सबसे अधिक 9 सेंटीमीटर भारी बारिश दर्ज की गई है। इसके अलावा मेरठ के मवाना, बुलंदशहर के खुर्जा में 8-8 सेमी बारिश दर्ज हुई है। उत्तराखंड के 7 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी। जी हाँ, मौसम विभाग ने बुधवार के लिए उत्तराखंड के 7 जिलों में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। नैनीताल, चंपावत, टिहरी, पौड़ी, देहरादून, बागेश्वर और पिथौरागढ़ में कहीं-कहीं भारी बारिश से बहुत ही आशंका भी जताई गई है। राज्य के बाकी जिलों में भी आकाशवाणी बिजली चमकने के साथ ही तेज बारिश हो सकती है। उधर बारिश की वजह से उनसाठ सड़कें बंद है। बंद सड़कों को लेकर लोक निर्माण मंत्री सतपाल महाराज ने बुधवार को बैठक बुलाई है। जी हाँ, बिहार जून में सबसे कम बारिश का एक सौ बाईस साल का टूटा टूट सकता है रिकॉर्ड। बिहार में जून से कम बारिश का एक सौ बाईस साल का रिकॉर्ड टूट सकता है। जी हाँ, समाप्त होने में अब तीन दिन है, लेकिन राज्य में मात्र अट्ठाईस दशमलव छह मिलीमीटर ही बारिश हुई है। मौसम विभाग के पास 1901 से आंकड़ा उपलब्ध है। उसके अनुसार जून में सबसे कम बारिश 1926 में इकतालीस दशमलव एक मिलीमीटर हुई थी। वहीं वर्ष 2023 में 27 जून तक अट्ठाईस दशमलव छह मिलीमीटर ही बारिश हुई है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के अधिकतर भागों में अगले तीन दिनों के दौरान भारी बारिश की अनुकूल स्थिति नहीं बन रही है। केवल केरल में अभी तक पैंसठ फीसदी कम बारिश हुई है। जी हाँ, भारत मौसम विभाग का कहना है कि केरल में अभी तक मानसून के दौरान सामान्य से कम वर्षा हुई है। दक्षिण पश्चिम मानसून अपने सामान्य समय एक जून के मुकाबले एक सप्ताह के देरों से आठ जून को इस बार केरल पहुंचा। दक्षिण पश्चिम मानसून के कारण इस अवधि के केरल में होने वाली सामान्य बारिश के मुकाबले इस साल पैंसठ प्रतिशत कम वर्षा हुई है। हालांकि केरल में दक्षिण पश्चिम हवा तेज हो रही है और आने वाले दिनों में अच्छी भारी भारी बारिश होने की संभावना है। इसी तरह की दिन भर की बड़ी तमाम खबरों से फिर कराएंगे आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क, मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।